जय हिंद फ्रेंड्स। तो आज हम लोग कवर करेंगे आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो भी हमारे चैनल पर नए हैं इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और हमारा Telegram channel भी ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा content exam point of view से जो भी इंपॉर्टेंट है वो चीज़ें आपको मिलेंगी। और जो भी वीडियो देख रहे हैं वो उसको प्लीज़ पूरा देखें। आपको मैं गारंटी देता हूँ कि आपका Current Affairs का जो स्कोर है वो डेफिनेटली काफ़ी इंप्रूव होगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Martand Sun Temple recently seen in the news is located in which state? तो मार्तंड सन टेम्पल जो है वह न्यूज में था, तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये है आपका जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है। कहाँ पे? ये जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है। ये जो है ASI, archaeological survey of India का प्रोटेक्टेड साइट है ये। और इसका निर्माण जो है कब हुआ था? एट्थ सेंचुरी में। एट्थ सेंचुरी में राजा जो निर्माण किए थे उनका नाम था ललित आदित्य। ललित आदित्य, अगर पूरा नाम जानना चाहें तो ललित आदित्य मुक्ता पीड़ा, मुक्ता पीड़ा, ये इनका पूरा नाम था। इन्होंने जो है वह एट्थ सेंचुरी में इसका निर्माण कराया था। और, अ, ऐसा माना जाता है कि फोर्टीन सेंचुरी में, फोर्टीन सेंचुरी में इसको जो है वह तोड़ दिया गया था सुल्तान सिकंदर शाह मिरी, सिकंदर शाह मिरी के द्वारा इसको तोड़ दिया गया था। तो ये अभी न्यूज़ में इसलिए था कि अभी कुछ एक्सट्रीम हिंदुत्व ग्रुप जो है वहाँ पर जाकर पूजा अर्चना शुरू कर दी, इसलिए ये न्यूज़ में था, इसलिए हमें इसको जानना है। ये एक बहुत आर्क टेम्पल आर्किटेक्चर का बहुत ही अद्भुत नमूना है दोस्तों, क्योंकि ये मिक्सचर है कश्मीर वैली कल्चर का प्लस जो है आपका, अ, गुप्ता का, चाइनीज गांधारा आर्ट आप लोगों ने पढ़ा होगा, गांधारा शैली एंड रोमन एंड ग्रीक, ये सारे का मिक्सचर का कल्चर है, ये सारे से इन्फ्लुएंस है इसका आर्किटेक्चर। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट है और चूंकि ये न्यूज़ में था तो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। कौन है? मार्तंड सन टेम्पल, जिसकी अभी हमें बात कर रहे थे। चलिए थोड़ा सा अभी बात आई है जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख की, तो थोड़ा सा इसको हम लोग मैप में देखते हैं। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा फिफ्थ अगस्त 2019 में गवर्नमेंट के द्वारा आर्टिकल टू थाउजेंड, अ, सॉरी, आर्टिकल 370 को हटा दिया गया। अब ये रिसेंटली न्यूज़ में भी था क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इस वर्ड, अ, इस डिसीजन को, गवर्नमेंट डिसीजन को कंटिन्यू रखा। और अब देखिए बात है यहाँ मैप में हम लोग समझते हैं। हाँ, और यहाँ पे जो है वह फिफ्थ अगस्त को जब आर्टिकल 370 हटाया तो दो यूनियन टेरिटरी बनाया गया, एक है जम्मू एंड कश्मीर और दूसरा है लद्दाख। जम्मू एंड कश्मीर आप देखिए यहाँ के अभी जो है वह राजधानी कहाँ पे, श्रीनगर है। श्रीनगर में क्या है, डल लेक है, वो वहाँ से कौन से रिवर का पानी वहाँ पे जाता है, झेलम रिवर। झेलम रिवर किनारे जो है वह श्रीनगर बसा हुआ है। यहाँ के अभी एलजी कौन है, अभी यहाँ पे एलजी है मनोज सिन्हा, ये न्यूज़ में रहते हैं तो आपको जो हमेशा याद रखना पड़ेगा। और जो टेम्पल सन टेम्पल है, मार्तंड सन टेम्पल, वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट में, अनंतनाग जो कश्मीर वैली में वहाँ पे है। अब देखिए लद्दाख की बात आई तो लद्दाख के एलजी कौन है, लद्दाख के एलजी हैं आपके बीडी मिश्रा। कौन है दोस्तों, बीडी मिश्रा जी हैं यहाँ के एलजी, यहाँ के एलजी हैं।
और यहाँ पे देखिए इधर जो है चाइना से बॉर्डर टच करता है लद्दाख का, इसको क्या कहते हैं बॉर्डर को, line of actual control. Galwan conflict आपने सुना होगा, गालवान वैली भी यहीं पे है दोस्तों। चाइना और इंडिया के बीच में आ, कुछ सालों पहले कन्फ्लिक्ट हुआ था, तो एक गालवान वैली भी है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पासेज हैं दोस्तों, आ, इसको लैंड ऑफ पासेज भी कहते हैं। तो इसका जैसे इंपॉर्टेंट पास में अगर नाम बोलें तो जैसे ला पास बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, तो ये आपको याद रखना है। तो इतने सारे फैक्ट जो हैं आपको मैं बताया हूं जो कि, अ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको बताता हूं दोस्तों कि स्टैटिक पोर्शन भी मैं कवर कर रहा हूं, Current Affairs भी कवर कर रहा हूं। आजकल स्टैटिक पोर्शन वही पूछ-, क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो करंट में न्यूज़ में रहते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लोग चलते हैं। Recently which player won the women's single title at Australian Open 2024? तो अभी जो है, आ, वीमेन सिंगल टाइटल में ऑस्ट्रेलिया ओपन कौन जीती है? तो इनका नाम है आर्या, आर्यना सबालेंका। क्या है? आर्यना सबालेंका। ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? ये, ये बेलारूस से बिलोंग करती हैं दोस्तों। इन्होंने किसको हराया है? इन्होंने चाइना के जो प्लेयर हैं जेंग क्वीन वेन, थोड़ा चाइनीज नेम थोड़ा टेढ़ा होता है तो इसलिए आप जेंग क्वी वेन इनका नाम है, जेड क्यू से भी आप इसको याद रख सकते हैं। इनको जो है वह सिक्स थ्री सिक्स टू से इनको हरा दिया गया है। यही है प्लेयर जिनकी मैं बात कर रहा था। कलाइंगर स्पोर्ट्स किट स्कीम, ये भी न्यूज़ में था। कौन सा स्टेट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है? तो ये तमिलनाडु स्टेट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। आ, जो तमिलनाडु के स्पोर्ट्स मिनिस्टर अक्सर न्यूज़ में रहते हैं, आ, उनका नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा, उदयनिधि स्टालिन। ये जो है वह एम के स्टालिन जो वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं उनके ये बेटे हैं। तो अभी जो है वह, आ, बर्थडे एम करुणानिधि जो वह एम स्टालिन के पिता थे, जो चीफ मिनिस्टर भी रहे थे तमिलनाडु के, तो उनके जो है वह हंड्रेड ईयर, अ, पूरा होने पे बर्थडे का, तो इसलिए जो है ये स्कीम शुरू किया गया है। स्पोर्ट्स इक्विपमेंट जो है वह बांटा जाएगा इस स्कीम के तहत गांव में, पंचायत में, और इससे जो है वह स्पोर्ट्स एथलीट को प्रमोशन मिलेगा, वो लोग को कहीं ना कहीं इस इनिशिएटिव से फ़ायदा होगा और, और भी एथलेटिक्स गांव से और कस्बों से निकलेंगे। अभी वहाँ पे जो है वह, अ, खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ था, कहाँ पे हुआ था? तमिलनाडु में ही हुआ था। तो ये एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो ये आप जरूर से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं दोस्तों। What, what is Volt Typhoon? Volt Typhoon क्या है? ये भी न्यूज़ में था। तो क्या है? साइबर हैकिंग ग्रुप है ये। अभी न्यूज़ में इसलिए था कि यूएसए के द्वारा जो है इसको बैन कर दिया गया है वहाँ पे। ये चाइनीज बेस्ड, चाइनी, चाइना का बैक, चाइनीज बैक्ड जो है वह साइबर हैकिंग ग्रुप है ये। ये जो यूएसए का जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे न्यूक्लियर एनर्जी होता है, बैंकिंग होता है, वहाँ से डेटा वगैरह लीक करने का एक काम कर रहा था, इसीलिए जो है इसको बैन कर दिया गया है।
Indian air force will organise Vayu Shakti 2024 exercise. कहाँ पे जो है वायु शक्ति 2024 एक्सरसाइज, ऑर्गेनाइज किया जाएगा? ये है जैसलमेर का राजस्थान, जैसलमेर का राजस्थान में इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। ये देखिए पो-, पोखरन एरिया जो है, पोखरन एरिया जो आपका जो है, जहाँ पे पोखरन न्यूक्लियर टेस्ट भी आप लोगों ने सुना होगा दोस्तों, तो वहीं पे जो है इसको लॉन्च किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं दोस्तों। चाइनाज ग्रैंड मास्टर अभी जो है Wimbledon chess Tata steel master 2024 किसने जीता है ये? तो ये आपका जीते हैं वी ई ने। किसने जीता है? वी ई जो चाइनीज प्लेयर हैं, उन्होंने Wimbledon chess Tata steel master 2024 जी, जीते हैं। तो ये आपको नाम को जरूर याद रखना है दोस्तों, क्योंकि नाम अक्सर पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट टाइटल है। International conference, international, international conference of world wetland day 24, 2024 कहाँ पे हुआ है? तो ये हुआ है इंदौर में। इंदौर जो है वह स्वच्छता सर्वेक्षण जो अभी रैंकिंग आई थी उसमें नंबर वन, मानी इंडिया का सबसे स्वच्छ जो है साफ सुथरा शहर अगर बात किया जाए तो वो है इंदौर। इंदौर कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया जाता है? सेकंड फैब को, सेकंड फैब को मनाया जाता है। आप लोग दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएँ कि फर्स्ट फैब को किस डे के रूप में मनाया जाता है इंडिया में। और देखिए इसका थीम क्या है, वेटलैंड एंड ह्यूमन वेलबींग, ये इसका थीम है। अक्सर एग्जाम में दोस्तों पूछा जाता है, इसलिए आपको एकदम थीम याद रखना है। तो इसका थीम है वेटलैंड एंड, आ, ह्यूमन वेलबींग। अभी जो टोटल दोस्तों रामसार साइट कितने हैं? टोटल रामसार साइट 80 हैं, आपको याद रखना है। अभी 6 नए ऐड हुए हैं तो इसलिए वो 80 हो गए, ये आपको याद रखना है। Who became torch bearer for 2024 Paris Olympic? तो टॉर्च बेयरर का मतलब हिंदी में क्या बोलते हैं? आ, मसाल वाहक। जो 2024 में पेरिस में ओलंपिक होने वाला है तो वहाँ पे, आ, टॉर्च बेयरर के रूप में इंडिया की तरफ से कौन लीड करेंगे? अभिनव, अभिनव बिंद्रा। ये शूट, शूटिंग से रिलेटेड है ये, इन्होंने, आ, ओलंपिक में मेडल भी जीत चुके हैं। Who has been appointed as the president of Asian Cricket Council for third time? तो अभी जो है प्रेसिडेंट एशियन क्रिकेट काउंसिल के तीसरी बार प्रेसिडेंट के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। कौन है? जैसा। कौन है? जैसा। ये है बीसीसीआई के सेक्रेटरी भी अभी हैं। बीसीसीआई के अभी प्रेसिडेंट कौन है दोस्तों? बीसीसीआई के प्रेसिडेंट है रॉजर बिन्नी। और राहुल द्रविड़ ये कौन है? ये हैं इंडियन टीम के क्रिकेट टीम के कोच हैं। M S Dhoni, no introduction required. 2011 का वर्ल्ड कप इन्हीं के कैप्टनसी में जीते थे। 2007 का भी वर्ल्ड कप जो 2020 वर्ल्ड कप था वो इन्हीं के कैप्टनसी में जीते थे। ये जो है अभी, आ, चाइनी, आ, सॉरी, आ, चेन्नई प्रीमियर लीग से, से ये खेलते हैं। के राहुल कौन है? Vice captain of Indian team.
यही है जय शाह जिनकी मैं बात कर रहा था। ये अमित शाह के बेटे भी हैं और अमित शाह भी जो हैं हमारे ऑनरेबल होम मिनिस्टर हैं। और ये कहाँ से एमपी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ये है गांधीनगर। कहाँ से? गांधीनगर जो है वहाँ के ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं। गांधीनगर अहमदाबाद, अहमदाबाद के बगल में गांधीनगर है, प्लांट सिटी है, ये गुजरात की राजधानी है। तो दोस्तों आज का करंट अफेयर्स यहीं पे समाप्त होता है। जो भी अभी हमारे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। हम लोग फिर कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।